नमस्कार, NEWS@9 में आपका स्वागत है। मैं हूं Virad Dubey। आइए जल्दी से नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। इंदौर में मन रहा Prawasi Bhartiya दिवस, diaspora reliable partners for India's progress in Amrit Kaal रखी गई है थीम। एनडीए सरकार ने की थी शुरुआत। और कोलकाता में आयोजित हो रही है जीपीएफआई की बैठक। भारत के पास है जी ट्वेंटी की अध्यक्षता, सालाना सम्मेलन होगा आयोजित। आइए खबरों में आगे बढ़ते हैं, पर उससे पहले आपको जानकारी दे दूं कि अगर इस बुलेटिन को आप पीडीएफ फॉर्मेट में पढ़ना चाहते हैं तो अमृत उपाध्याय ज़ीरो ज़ीरो सेवन इस टेलीग्राम से जाकर डाउनलोड कर आसानी से पढ़ सकते हैं। 9 January को हर साल Prawasi Bhartiya दिवस के तौर पर मनाया जाता है। इसकी theme diaspora reliable partners for India's progress in Amrit Kaal रखी गई है। 2023 में सत्रहवें Prawasi Bhartiya दिवस का आयोजन मध्य प्रदेश के इंदौर में किया जा रहा है। इस दिन को प्रवासी भारतीयों के देश के विकास में योगदान के लिए मनाया जाता है। इसे भारतीय विदेश मंत्रालय और सीआईआई यानी कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के द्वारा आयोजित किया जाता है। इस दिन को 9 January को मनाए जाने के पीछे मकसद है, महात्मा गांधी साल 1915 में 9 January के दिन ही भारत वापस आए थे। इस दिन को मनाने की शुरुआत साल 2003 में एनडीए सरकार के द्वारा की गई थी। तब से हर साल इस दिन को आयोजित किया जाता रहा है। प्रवासी भारतीयों में एनआरआई यानी नॉन रेजिडेंट इंडियन और पीआईओ यानी पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन शामिल हैं। दोनों समुदायों ने देश के विकास में निवेश के जरिए योगदान दिया है। आपको बता दें कि एक एनआरआई यानी नॉन रेजिडेंट इंडियन से मतलब ऐसे व्यक्ति से है जो किसी कैलेंडर ईयर में एक सौ बयासी दिन भारत से बाहर निवास करता है। उसके पास भारत का पासपोर्ट और नागरिकता होनी चाहिए। साल 2015 में सरकार ने पीआईओ का प्रावधान खत्म करके ओसीआई कार्ड को ही प्रचलित कर दिया था। व्यक्ति या तो पहले भारत का नागरिक रहा हो या उसके माता-पिता या पिता भारतीय नागरिक रहे हों। पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान और ईरान कुछ ऐसे देश हैं जहां के भारतीय मूल के लोगों पर यह सुविधा नहीं मिलती है। ओसीआई एक तरह से भारत में जीवन भर रहने, काम करने और सभी तरह के आर्थिक लेन देन करने की सुविधा देता है। साथ ही ओसीआई धारक व्यक्ति जब चाहे बिना वीजा के भारत आ सकता है। ओसीआई कार्ड जीवन भर के लिए मान्य होता है। भारतीय गृह मंत्रालय की वेबसाइट के अनुसार ओसीआई कार्ड के धारकों के पास भारतीय नागरिकों की तरह सभी अधिकार हैं, लेकिन चार चीजें वे नहीं कर सकते हैं। पहला, चुनाव नहीं लड़ सकते। दूसरा, वोट नहीं डाल सकते। तीसरा, सरकारी नौकरी या संवैधानिक पद पर नहीं हो सकते। और चौथा, खेती वाली जमीन नहीं खरीद सकते। इस तरह ओसीआई सभी मामलों में एनआरआई के समान नहीं होते। इस खबर की अहमियत को समझने के लिए साल 2016 में UPSC द्वारा आयोजित ईपीएफओ की परीक्षा में पूछे गए सवाल पर आइए करते हैं गौर। प्रश्न था, निम्नलिखित में से कौन सा कथन एक Prawasi Bhartiya नागरिक के बारे में सही नहीं है? एक ओसीआई किसी दूसरे देश का नागरिक होता है। एक ओसीआई के पास भारत आने के लिए एकाधिक प्रवेश दीर्घकालिक वीजा होता है। एक ओसीआई सभी मामलों में एनआरआई के बराबर होता है और एक ओसीआई सार्वजनिक रोजगार में अवसर की समानता के मौलिक अधिकार का हकदार नहीं है। इसका सही जवाब है विकल्प सी। जीपीएफआई यानी global partnership for financial inclusion की मीटिंग कोलकाता में शुरू हो गई है। दरअसल जीपीएफआई जी ट्वेंटी के फाइनेंशियल ट्रैक का हिस्सा है। तीन दिन तक चलने वाली इस बैठक का आयोजन कोलकाता के विश्व बैंक कन्वेंशन सेंटर में किया जाएगा। इसके शुरुआती सेशन को नीदरलैंड की क्वींस मैक्सिमा संबोधित करेंगी। मीटिंग में तीन मुद्दों को फोकस किया जाएगा। इनमें से the principles of digital financial inclusion, remittance, costs और एसएमई फाइनेंस अवेलेबिलिटी शामिल हैं। गौरतलब है कि बीते दिसंबर में भारत ने जी ट्वेंटी की अध्यक्षता हासिल की है। साल 2023 की जी ट्वेंटी की सालाना बैठक भारत में आयोजित हो रही है। आपको बता दें, फाइनेंशियल इंक्लूजन यानी वित्तीय समावेशन से मतलब रोजाना की वित्तीय जरूरतों को दुनिया के लोगों तक कम कीमत में मुहैया कराना है। फिनटेक में हो रहे एडवांसमेंट से वित्तीय समावेशन में आसानी हुई है। हालांकि विश्व बैंक द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार दुनिया के 1.7 बिलियन वयस्कों के पास बेसिक बैंक अकाउंट की सुविधा नहीं है। फिनटेक यानी फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी से मतलब है कि वित्तीय सेवाओं को तकनीकी के जरिए मुहैया कराना। इसमें online banking, mobile payment apps, crowd funding platforms, robo advertisers, stock trading apps और क्रिप्टो करेंसी को भी रखा जा सकता है। भारत दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ते फिनटेक बाजारों में से एक है। भारत में विश्व स्तर पर सबसे अधिक फिनटेक एडॉप्शन रेट हैं। BIS यानी ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड का छिहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया गया। इस मौके पर एसएनएपी यानी standard national action plan 2022 to 27 launch किया गया है। इसके जरिए तेजी से उभरती चुनौतियों, जलवायु परिवर्तन और सस्टेनेबिलिटी के मुद्दों को एड्रेस किया गया है। इसकी सिफारिशों के जरिए देश में क्वालिटी कल्चर को बढ़ावा दिया जाएगा। गौरतलब है कि बिना गुणवत्ता को लागू किए भारत विकसित देशों की श्रेणी में नहीं पहुंच सकता। BIS को BIS एक्ट 1986 के तहत गठित किया गया था। इसे 1947 में गठित इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूशन के काम सौंपे गए थे। वर्तमान में BIS BIS एक्ट 2016 के प्रावधानों के तहत काम करता है। इसका मकसद वस्तुओं का मानकीकरण और गुणवत्ता का सर्टिफिकेट देना है। BIS भारतीय अर्थव्यवस्था को कई तरीकों से लाभ पहुंचाता है, मसलन गुणवत्ता वाले सुरक्षित उत्पाद मुहैया करा के, उपभोक्ताओं के लिए स्वास्थ्य के खतरों को कम करके, निर्यात को बढ़ावा देके और आयात के विकल्पों को प्रोत्साहन देके आदि। आपको बता दें कि BIS हॉलमार्क गोल्ड और सिल्वर की ज्वेलरी के लिए तो आईएसआई मार्क इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स के लिए दिया जाता है, वहीं eco mark environment friendly products के लिए दिया जाता है।
आइए अब नजर डालते हैं आज के बुलेटिन पर आधारित प्रश्नों पर। पहला प्रश्न है, इकोमार्क उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है जो शुद्ध एवं मिलावट रहित हों, प्रोटीन समृद्ध हों, पर्यावरण हितैषी हों, आर्थिक दृष्टि से व्यवहार्य हों। अगला प्रश्न है, Prawasi Bhartiya दिवस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सत्रहवें Prawasi Bhartiya दिवस का आयोजन इंदौर में किया गया था। सत्रहवें प्रवासी दिवस की theme diaspora reliable partners for India's progress in Amrit Kaal है। Prawasi Bhartiya दिवस का आयोजन साल 1915 से किया जा रहा है। उपयुक्त में से सही कथन या कथनों का चुनाव कीजिए। केवल एक, केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन। आइए अब बात करते हैं पिछले बुलेटिन पर आधारित प्रश्नों की और उनके उत्तर की। ग्राम सभा समिति से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। आतंकवाद और पलायन को रोकने के लिए उन्नीस सौ पंचानवे में गृह मंत्रालय ने वीडीसी स्थापित करने का फैसला किया। जम्मू कश्मीर के संवेदनशील क्षेत्रों में वीडीजी स्थापित करने की नई योजना को केंद्रीय गृह मंत्रालय ने 2014 में मंजूरी दी थी। वीडीजी का नेतृत्व करने वाले व्यक्तियों को सरकार द्वारा प्रतिमाह 4,500 रुपये का भुगतान किया जाएगा, जबकि अन्य को 4,000 रुपये प्रतिमाह मिलेंगे। या फिर वीडीजी उपराज्यपाल के निर्देशन में काम करेंगे। नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव कीजिए। केवल एक और दो, एक, दो और तीन, केवल दो, केवल एक और तीन। इस प्रश्न का सही जवाब है विकल्प डी। अगला प्रश्न है, मधुमक्खियों के लिए बनाए गए दुनिया के पहले टीके से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। यह टीका ब्रिटेन के द्वारा विकसित किया गया है। इस वैक्सीन को बनाने का मकसद मधुमक्खियों को होने वाले फाउल ब्रूड बीमारी पर रोक लगाना है। नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग कर सही उत्तर को चुनिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। इस प्रश्न का सही जवाब है विकल्प बी। आज के बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। फिर मुलाकात करेंगे नई खबरों के साथ अगले बुलेटिन में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.